आज के समय में आप payment aggregator टर्म का इस्तेमाल बहुत सुनते हैं कि आरबीआई ने किसी भी काम कंपनी को दिया है payment aggregator के लिए काम करने का लाइसेंस, इस तरह की न्यूज़ बहुत देखते हैं। और Payment Gateway और payment aggregator, इनको आप इंटरचेंजेबली इस्तेमाल भी बहुत करते हैं। तो हम इस वीडियो के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे कि इन दोनों टर्म में क्या डिफरेंस है और वो डिफरेंस समझने लायक डिफरेंस है कि नहीं कि आप इंटरचेंजेबली इस्तेमाल कर सकते हैं कि नहीं, वो भी हम समझेंगे, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट ये टॉपिक आ रहा है आने वाले समय के अनुसार। तो मेरा नाम है Chandrahas, Study Smart में आपका स्वागत है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले हम समझते हैं कि Payment Gateway kya hota hai. देखिए, जब भी आप किसी सामान को खरीदते हैं तो आप उसके लिए डिफरेंट डिफरेंट मोड का इस्तेमाल करते हैं। अगर हम बात करें ऑनलाइन पेमेंट की, जैसे मान लीजिए आप अमेजॉन फ्लिपकार्ट से शॉपिंग करते हैं तो उसमें आप दो तरह के ऑप्शंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। पहला ऑप्शन क्या है कि आप कैश ऑन डिलीवरी करा लें। दूसरा ऑप्शन आपका क्या है कि आप पहले पेमेंट कर दें, उसके बाद आप उसकी डिलीवरी लें। तो जब आप पेमेंट पहले करते हैं तो उसके लिए आपको क्या चाहिए होता है, आपको चाहिए होता है Payment Gateway. जब आप मान लीजिए आप मर्चेंट हैं और आप ऑनलाइन पेमेंट रिसीव करना चाहते हैं अपने कस्टमर से, तो आपको Payment Gateway चाहिए होगा जिसके थ्रू आपका जो कस्टमर है वो पेमेंट कर सके। अब उसके पास अलग कोई कार्ड हो या फिर कोई आपका नेट बैंकिंग हो, ई वॉलेट हो, यूपीआई हो, तो आपको एक जगह चाहिए जहां से वो माध्यम का प्रयोग कर सके पेमेंट करने के लिए, जिससे उसके अकाउंट से पैसे कट करके आपके अकाउंट में पैसे आ जाएं। तो Payment Gateway का क्या काम है? It is an e commerce software application. ये एक सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन है that allows online transaction to take place via card, net banking, e wallet, UPI payment. It offers a means to accept online payments. इसका काम क्या है? आपको एक ऐसी जगह प्रोवाइड करना जहां से आप ऑनलाइन पेमेंट को ले सकें, रिसीव कर सकें। एग्जाम्पल्स एच डी एफ सी का, आई सी आई सी आई बैंक का, पेटीएम का, इन सब का क्या है, अपना अपना गेटवे होता है। अब Payment Gateway की अगर हम बात कर रहे हैं तो Payment Gateway का काम एक इंटरमीडिएरी की तरह होता है। वो इधर से पैसे लेगा और दूसरी तरफ आपको ट्रांसफ़र कर देगा, यही उसका काम है। और इस काम में कोई भी ऐसा नहीं है कि उसमें पैसे नहीं लगते। Payment Gateway अपना कुछ ना कुछ कमीशन काटता है जो कि एक से दो परसेंट तक कुछ भी हो सकता है, डिपेंड करेगा आप किसका Payment Gateway इस्तेमाल कर रहे हैं। तो अगर आप एक मर्चेंट हैं तो आपको जिस जितने भी Payment Gateway इस्तेमाल करेंगे आपको उतने ही सारे बैंकों के साथ टाई अप करना पड़ेगा। आप एच डी एफ सी का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो एच डी एफ सी के साथ टाई अप करेंगे, आई सी आई सी आई का इस्तेमाल करना है तो आई सी आई सी आई के साथ, एस बी आई का करना चाहते हैं तो एस बी आई के साथ। तो ऐसे आपको अलग-अलग पेमेंट गेटवेज के साथ टाई अप करना पड़ेगा उनके गेटवेज को अपनी वेबसाइट पे इंटीग्रेट करने के लिए। अगर हम बात करते हैं आगे कि जैसे आपको दिखा दूं मैं एग्जांपल के तौर पे, जैसे आप देख रहे हैं एच डी एफ सी का आपका Payment Gateway है, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि आपको पेमेंट करने का अलग-अलग मोड आपको दिख रहे हैं कि आप एच डी एफ सी का क्रेडिट कार्ड है या फिर डेबिट कार्ड है या फिर किसी और भी बैंक का डेबिट या क्रेडिट कार्ड है, फिर नेट बैंकिंग है, तो आप उसका इस्तेमाल करके इस Payment Gateway का इस्तेमाल करके आप पेमेंट कर सकते हैं, चेकआउट कर सकते हैं। इसी तरह ये जो ईजी पे है आई सी आई सी आई बैंक का आपका Payment Gateway, इसका भी इस्तेमाल करके आप पेमेंट कर सकते हैं, या फिर अगर आप मर्चेंट हैं तो इसके इस्तेमाल से आप पेमेंट को रिसीव कर सकते हैं।
हम आगे बात करते हैं किसकी, payment aggregator की, कि ये payment aggregator क्या है फिर। तो देखिए payment aggregator लिखा हुआ है कि payment aggregator is a service provider that integrate various options of online payments together and brings them into one place for merchant. It facilitate different type of payment transaction including cash, check, online payment through multiple payment sources और offline touch points, in store kiosks, in field payments, remote link based payment और बिलिंग काउंटर्स ईटीसी। मतलब payment aggregator का काम यह होता है कि जितनी भी तरह से पेमेंट आप कर सकते हो उन सब सारी सर्विसेज को आपके लिए उपलब्ध करवाना। जैसा भी मैंने आपको शुरुआत में बताया कि आपको एचडीएफसी का पेमेंट आपको गेटवे चाहिए तो टाई अप करेंगे, आईसीआईसीआई का चाहिए तो उसके लिए अलग से टाई अप करना पड़ेगा, एसबीआई का चाहिए तो उसके लिए अलग से टाई अप करना पड़ेगा। तो आपके डिफरेंट डिफरेंट मर्चेंट आईडीज बनेंगी सबके पास। लेकिन अगर आप payment aggregator के साथ आप कांटेक्ट करते हैं तो आपकी केवल एक मर्चेंट आईडी रहेगी और आप सबके थ्रू या जितनी भी तरह की पेमेंट है सब आप रिसीव कर पाओगे, आपको अलग-अलग सबके लिए रजिस्ट्रेशन नहीं करना पड़ेगा। तो उसका काम ही होता है जितनी भी तरह के पेमेंट एक्सेप्टेंस हैं सबको इंटीग्रेट करना, ताकि एज अ मर्चेंट आपको फ़ायदा हो सके कि आपको इतना झंझट नहीं देखना है सबके लिए अलग-अलग किसका ट्रांजेक्शन हो रहा है किसका सर्वर डाउन, कुछ नहीं करना, और ना तो आपको अलग-अलग से चेकिंग करना है ना तो अलग-अलग से साइन अप करना है सबके साथ। आपको जितनी भी तरह की पेमेंट है, जैसे Payment Gateway में केवल आप ऑनलाइन पेमेंट एक्सेप्ट कर सकते हैं, payment aggregator में आप cash, cheque, offline, in store kiosks या फिर remote link based payment on और बिलिंग काउंटर वाली जो पेमेंट हो जाए, आप जाते हैं कहीं मॉल पे आप बिलिंग करवाते हैं, जो बिलिंग काउंटर वाली पेमेंट है सबको आपके लिए ये उपलब्ध करवाता है payment aggregator, है ना, ये इसका काम होता है। तो इसी से आपको ये समझ में आ रहा होगा कि payment aggregator एक सुपर सेट है जिसके अंतर्गत आपका Payment Gateway आएगा। Payment Gateway एक छोटा सा टर्म है। लिखा है payment aggregator is the inclusion of all these payment gateways. जितने भी तरह के Payment Gateway हैं ऑफलाइन ऑनलाइन सबका इंटीग्रेशन या कह सकते हो इंक्लूजन है payment aggregator. एग्जाम्पल के तौर पे जैसे रेजर पे हो गया, साइट्रस हो गया, बिल डेस्क हो गया, इंस्टामोजो, ये सब आपके क्या हैं, एक payment aggregator है। आरबीआई समय समय पे ऐसे बहुत सारे फिनटेक कंपनियां हैं जिनको payment aggregator का जो इन प्रिंसिपल अप्रूवल है वो देता रहता है। अगर मैं आपको एक एग्जांपल के तौर पे दिखाऊं, जैसे आप ये देख रहे हैं Study Smart का जो payment aggregator है रेजर पे, उसका एक मैं स्क्रीनशॉट दिखाता हूं। जब आप पेमेंट करने जाते हैं तो ऐसा आपको पेज देखने को मिलता है। अब इस पेज को अगर आप ध्यान से देखिए तो आपको क्या देखने को मिल रहा है इस पेज को देख करके कि आप चाहे यूपीआई हो, पेटीएम इस्तेमाल कर रहे हो, चाहे कोई और यूपीआई का इस्तेमाल कर रहे हैं, चाहे आप किसी भी तरह के कार्ड का इस्तेमाल करें, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या कोई ऐप आप इस्तेमाल करें पेमेंट के लिए, या कोई नेट बैंकिंग या फिर वॉलेट, ईएमआई, पे लेटर, मतलब कोई भी सर्विस आप इस्तेमाल करना चाहें पेमेंट करने के लिए तो सारी सर्विस उपलब्ध है। आप किसी भी तरह से पेमेंट आप यहाँ पे कर सकते हैं बहुत आराम से। अब चूंकि हमारे तो ऑफलाइन ऐसा होगा नहीं कि कोई आपकी डिलीवरी करनी है तो इसलिए आपका यहाँ पे सीओडी का ऑप्शन ऐसा नहीं रहता, वरना वो भी आपके लिए उपलब्ध हो जाएगा, वहाँ से भी ऐसे भी पेमेंट कर सकते हैं। तो हर तरह के पेमेंट आप यहाँ से कर सकते हैं। तो ये होता है आपका payment aggregator.
तो ये टर्म आपको समझ में आ गया होगा मेरे ख्याल से payment aggregator के। अभी हम इससे डिटेल में चर्चा करते हैं कि Basic Basic से डिफरेंस क्या है। इससे पहले हम आगे बढ़ें, मैं आपको बता दूं कि Study Smart के जो करंट अफेयर के कोर्सेज हैं वो लॉन्च हो चुके हैं और प्राइस इनका सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ है। अगर आप करंट अफेयर को क्रैक करना चाहते हैं इसी तरह से जैसे मैं आपको चीज़ें समझा रहा हूँ, समझना चाहते हैं और बहुत ज़्यादा आप अपने आप को हेक्टिक नहीं सोचना चाहते क्या क्या पढ़ें क्या छोड़ें, उस चक्कर में नहीं फंसना है अगर आपको, और आप ये चाहते हैं केवल इंपॉर्टेंट और एग्जाम वाली चीज़ें ही आपको पढ़ाई जाएँ और आप पढ़ें ताकि आपका जो सिलेबस रहे वो भी आपका लिमिटेड रहे और आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर मिल पाएँ, तो कोर्स को ज़रूर ज्वाइन करिए। कोर्स स्टार्ट हो चुका है, डेली क्लासेस लाइव हो रही हैं, आपको इसका पीडीएफ मिलेगा एमसीक्यू के साथ, जहां भी डिटेल एक्सप्लेनेशन की जरूरत है वहां डिटेल एक्सप्लेनेशन दिया जाएगा। इसके लिए आपको Study Smart की ऐप को डाउनलोड करना है गूगल प्ले स्टोर से, या फिर आप study smart dot guru website पर जाकर के लॉगिन पर क्लिक करके भी आप कोर्स को ले सकते हैं। कोर्स आपका एप्लीकेशन और आपका पीसी दोनों पे उपलब्ध है, चाहे जिस पे भी आप देख सकते हैं। आगे मैं बात करता हूँ डिफरेंसेस की। डिफरेंसेस की अगर हम बात करें तो पेमेंट यहाँ सॉरी डिफरेंसेस से पहले एक चीज़ और आपको बता दूं, payment aggregator में और क्या-क्या चीज़ें खास होती हैं। लिखा है payment aggregator can offer a payment gateway but the reverse is not true. कह रहा है कि payment aggregator तो Payment Gateway को ऑफर कर सकता है, मतलब ऐसा समझिए कि आपका payment aggregator ये है और उसके अंतर्गत आपका Payment Gateway आ रहा है, कि payment aggregator जो भी होगा वो Payment Gateway ऑफर कर देगा, जैसे मैंने आपको अभी स्क्रीनशॉट दिखाया, लेकिन Payment Gateway payment aggregator वाला काम ऑफर नहीं कर सकता है। ये सबसे बड़ा डिफरेंस है इसका। ठीक है, there are two types of payment aggregators in India. पहला तो है थर्ड पार्टी payment aggregator, जिनको हम नॉन बैंक payment aggregator भी कहते हैं, और दूसरे हैं बैंक payment aggregator, मतलब जो बैंकों के द्वारा उपलब्ध करवाए जाते हैं। थर्ड पार्टी में जितने भी आपकी फिनटेक कंपनियां हैं जैसे रेजर पे, सी सी एवेन्यू, बिलडेस्क, ये सब थर्ड पार्टी में आते हैं। लिखा है until the early of 2000 only banks provided payment aggregator service. करेंगे 2000 से पहले केवल जो बैंक्स होते थे उन्हीं को payment aggregator की सुविधा उपलब्ध करवाने का ये लाइसेंस प्राप्त था, लेकिन उसके बाद जो थर्ड पार्टी है वो भी आपके अस्तित्व में है, जिसकी वजह से ही जो ऑनलाइन पेमेंट का वाला माध्यम है, ऑफलाइन पेमेंट वाला माध्यम है, और चर्चित होने लगा और फैसिलिटेट होने लगा। अगर मैं की डिफरेंसेस की बात करूँ क्या होते हैं, तो देखिए की डिफरेंसेस को मैं आपको गिनवाता हूँ, आपको समझ में आएगा यहाँ पे क्या डिफरेंस है। पहले अगर हम बात करें रोल की, तो Payment Gateway एक इंटरमीडियरी है। इंटरमीडियरी का मतलब क्या होता है कि वो केवल एक माध्यम है पैसा कलेक्ट करके एक जगह से दूसरी जगह भेजने का। कि मैं अगर कस्टमर हूँ, मैंने अमेजॉन से कुछ खरीदा है, Payment Gateway का प्रयोग करके मेरे अकाउंट से पैसे कटेंगे, अमेजॉन के पास पहुंच जाएंगे Payment Gateway के माध्यम से। Payment aggregator क्या है कि इंटरफेस है। इसका क्या काम होगा, पेमेंट को इकट्ठा करना, लेना डिफरेंट डिफरेंट माध्यम से, और उसके बाद फिर जो भी मर्चेंट होता है उसको देना।
इन दोनों ही माध्यम में जो भी कमीशन होता है, दो से तीन परसेंट जो भी कमीशन होगा, एक दो तीन परसेंट, वो काट करके ही आपको पैसे दिए जाते हैं। payment aggregator के माध्यम से जो पैसा होता है वो प्रोसेस होने में दो से तीन दिन का समय लगता है, उसके बाद मर्चेंट को पैसे प्राप्त होते हैं, गेटवे में तुरंत का तुरंत पैसा मिलता है। अगर हम बात करें स्कोप की तो लिखा है ओनली ऑनलाइन ट्रांजैक्शन यहाँ पे अवेलेबल है payment gateway में। लेकिन अगर हम बात करें payment aggregator की तो ऑनलाइन ऑफलाइन कि, किसी भी तरह की पेमेंट है सारी हो जाती है एग्रीगेटर में। पेमेंट ऑप्शन की अगर हम बात करें तो इसमें तो रेस्ट्रिक्टेड है क्योंकि ऑनलाइन पेमेंट ही कर सकते हैं। उसमें भी अगर किसी ने ये लगा दिया, जैसे आप अगर जाओ आ, किसी पेमेंट, केवल Payment Gateway हो किसी का, उसके उस पर जाओगे तो हो सकता है कि आपके बैंक का जो वहाँ पे नेट बैंकिंग में नाम हो, हो ही नहीं। तो ऐसे माध्यम में ऐसे फिर तो आप अपने बैंक के माध्यम से नेट बैंकिंग के माध्यम से पेमेंट नहीं कर पाओगे, या फिर कोई कह दे कि नहीं हमको केवल एच डी एफ सी का ही क्रेडिट कार्ड चाहिए, तब फिर आप नहीं कर पाओगे। Payment aggregator के पास ये सुविधा होती है कि आपको अलग अलग तरह के माध्यम प्रोवाइड करवा देता है। आपके पास मान लीजिए कि आप पेमेंट करने जा रहे हो और आपके पास मान लीजिए कार्ड में आपके पैसे ख़त्म हो गए तो आप कैश भी पेमेंट कर सकते हो, आप ईएमआई भी ले सकते हो, सारे काम आपका payment aggregator उपलब्ध करवाता है। पेमेंट सक्सेस रेट की अगर हम बात करें तो Payment Gateway का सक्सेस रेट उसके आ, मतलब जो ट्रैफिक होता है उस पर डिपेंड करता है। अगर एक साथ बहुत ट्रैफिक हो जाएगा तो यहाँ पे जो सक्सेस रेट है वो डाउन होने लगता है, पेमेंट आप करते हैं वो फेल होने लगती है, बार बार करना पड़ता है, या फिर कई बार ऐसा होता है कि आपके पैसे कटते हैं लेकिन पेमेंट नहीं हो पाती है। Payment aggregator की बात करें तो इसका जो सक्सेस रेट है हाइयर रहता है, क्योंकि इसका जो पेमेंट, इसको पता है कि इसको हाई वॉल्यूम में चीज़ों को मैनेज करना है, तो यहाँ के जो इंफ्रास्ट्रक्चर रहते हैं ज़्यादा अच्छे रहते हैं। अगर हम ओनरशिप की बात करें तो Payment Gateway को कौन ओन कर सकता है? कोई भी पब्लिक प्राइवेट बैंक हो, मर्चेंट हो, वेंडर हो, payment aggregator हो, कोई भी आपका ओन कर सकता है Payment Gateway. अगर हम एग्रीगेटर की बात करें तो वो भी कोई ओन कर सकता है, ज़्यादातर वो फिनटेक कंपनियां जो होती हैं वही ओन करती हैं, जिनका काम ही है इस तरह के क्षेत्र में काम करना। अगर हम परमिशन की बात करें कि Payment Gateway के लिए क्या परमिशन चाहिए होती है, तो आरबीआई से उसको परमिशन चाहिए होती है। पेमेंट एंड सेटलमेंट एक्ट 2007 के तहत उसको परमिशन चाहिए होगी जो भी Payment Gateway ओपन करने जा रहा है। अगर हम payment aggregator की बात करें तो आरबीआई से payment aggregator का लाइसेंस मिलना चाहिए उस कंपनी को। साथ ही साथ एक आपका सर्टिफिकेशन होता है from payment card industry, data security standard, PCI DSS, ये भी आपको प्राप्त होना चाहिए, तब आप payment aggregator के तौर पे काम कर सकते हो। अब payment aggregator के तौर पे काम करना है तो कंपनी टू कंपनी डिपेंड करेगा कि वो payment aggregator किस क्षेत्र में आपका काम कर रहा है। बी टू बी काम करेगा, बी टू सी काम करेगा, मतलब business to business, business to customer, कैसे भी काम कर रहा है वो डिपेंड करता है उस कंपनी के नेचर के आधार पे। और इसी तरह से आप अपने payment aggregator का चयन भी करते हैं।
आपको मैं एक बेसिक सा डिफरेंस बताता हूं इनके बीच में। लिखा है कि the payment aggregator handles fund. अब ये समझिएगा, आपको ये स्कोप समझ में आएगा कि payment aggregator का काम क्या होता है, फंड को हैंडल करना, and payment gateway provides technology, और Payment Gateway टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करता है उस फंड को ट्रांसफर करने की। तो इसीलिए कहते हैं कि Payment Gateway एक सुपर सेट है, Payment Gateway उसका सबसेट है। तो आप समझ पा रहे होंगे कि अगर आप इन दोनों टर्म को इंटरचेंजेबली अगर इस्तेमाल करते हैं Payment Gateway को payment aggregator के तौर पे, तो कितना ब्लंडर आप कर रहे हैं। आपसे इंटरव्यू में अगर कोई सवाल पूछ लिया या आपसे कहीं भी पूछ लिया और आपने इंटरचेंजेबली इस्तेमाल किया तो समझा जाएगा कि आपकी इन्फॉर्मेशन का लेवल बहुत ही कम है और आपको चीज़ें अच्छे से पता नहीं है। लेकिन अब मेरे ख्याल से आपको पता चल गया होगा कि payment aggregator क्या है और Payment Gateway क्या है, दोनों के बीच का बेसिक डिफरेंस क्या है। आप चाहते हैं इस तरह की वीडियोस और आपको मिलें तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और इस वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और आपको अगर कोई इसमें क्वेश्चन पूछना है तो आप कमेंट करके इस क्वेश्चन को जरूर पूछ सकते हैं। बाकी आपको करंट अफेयर के कोर्सेज को अगर इनरोल करना है तो आप Study Smart के ऐप पे जाइए, कोर्सेज पे क्लिक करिए, आपको करंट अफेयर का कोर्स मिलेगा। हम वहाँ पे बहुत अच्छी तरीके से करंट अफेयर पढ़ रहे हैं आपके एग्जाम्स के लिए। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए सभी को बाय।